नमस्कार। Marginal Costing के अंतर्गत आज अपने बच्चों एक सवाल करते हैं। एक सवाल दे रखा है जिसमें अपने को कुछ गणनाएँ करनी है। तो सबसे पहले अपने निकालते हैं कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। तो सी पर यूनिट बराबर क्या होता है? S minus V, sales minus variable cost. और सेलिंग प्राइस अपने को दे रखी है सौ रुपये माइनस वेरिएबल कॉस्ट दे रखी है अस्सी रुपये, तो सौ माइनस अस्सी बराबर बीस रुपये हमारा हो गया कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। आगे वो पूछ रहे हैं कि पीवी रेशो आपको निकालना है। तो पीवी रेशो बराबर क्या फॉर्मूला होता है? सी बट्टे एस इंटू सौ। सी अभी हमने निकाला था बीस बट्टे सेलिंग प्राइस है सौ रुपये इंटू सौ, तो ये हुआ बीस परसेंट। तो पीवी रेशो हमारा आया बीस परसेंट। आगे वो पूछ रहे हैं बीईपी इन यूनिट, यानी सम विच्छेद बिंदु है वो इकाइयों के अंदर निकालना है। तो बीईपी इन यूनिट का फॉर्मूला क्या होता है? फिक्स कॉस्ट बट्टे कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। और फिक्स कॉस्ट अपने को दे रखी है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट हमारा आया था बीस रुपये, तो एक लाख अस्सी हज़ार बट्टे बीस, तो ये हुई नौ हज़ार यूनिट। तो बीईपी इन यूनिट ये आया आपके नौ हज़ार। आगे वो पूछ रहे हैं कि टैक्स के बाद में एक लाख बीस हज़ार का लाभ कमाने के लिए कितनी बिक्री की आवश्यकता पड़ेगी यदि टैक्स की रेट है चालीस परसेंट। तो इसमें बच्चों क्या करना होता है, सबसे पहले अपने को प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालना होता है कि टैक्स से पहले लाभ कितना होगा। जैसे माना लाभ हुआ सौ रुपये और टैक्स की रेट है चालीस परसेंट, तो टैक्स के बाद में हुआ साठ रुपये, तो अपने को टैक्स से पहले का निकालना होता है। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये टैक्स के बाद, और टैक्स रेट दे रखी है चालीस परसेंट, तो अपने निकालेंगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स। देखो टैक्स की रेट होगी चालीस परसेंट, तो प्रॉफिट जो बचा वो हुआ साठ परसेंट। माना प्रॉफिट सौ रुपये है बिफोर टैक्स, टैक्स से पहले, और टैक्स की रेट है चालीस परसेंट, तो सौ का चालीस परसेंट हुआ चालीस, और सौ में से चालीस घटाएंगे तो साठ रुपये, तो वो साठ रुपये आ रहा है, और बिफोर है सौ परसेंट, सौ रुपये, तो साठ रुपये कितने परसेंट हुआ, साठ परसेंट। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स अपने निकालेंगे। आफ्टर टैक्स है एक लाख बीस हज़ार, तो एक लाख बीस हज़ार बट्टे साठ परसेंट, और परसेंट को हटाएंगे तो इंटू सौ हो जाएगा, तो ये हुआ हमारा दो लाख, यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स है दो लाख। इसको आप भले ही टैली करके देख लो, टैक्स की रेट है चालीस परसेंट, तो दो लाख का चालीस परसेंट हुआ अस्सी हज़ार, और दो लाख में से दी अस्सी हज़ार टैक्स घटाएं तो आफ्टर टैक्स आता है आपके एक लाख बीस हज़ार रुपये। तो यदि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है तो उसको हमारे को बिफोर टैक्स बनाना पड़ेगा। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स हो गया हमारा दो लाख रुपये। अब अपने निकालते हैं रिक्वायर्ड सेल्स बराबर क्या फॉर्मूला होता है, fix cost plus desire profit बट्टे पीवी रेशो। फिक्स कॉस्ट है हमारी एक लाख अस्सी हज़ार प्लस डिजायर प्रॉफिट में प्रॉफिट वो लेंगे जो टैक्स से पहले का है, बिफोर टैक्स, तो बिफोर है दो लाख और बट्टे पीवी रेशो है बीस परसेंट, परसेंट को हटाएंगे तो बट्टे बीस इंटू सौ, तो एक लाख अस्सी हज़ार में दो लाख जोड़ेंगे तो तीन लाख अस्सी हज़ार, और तीन लाख अस्सी हज़ार में बीस का भाग देकर सौ से गुणा करेंगे तो यह आ रहा है आपके उन्नीस लाख रुपये। तो रिक्वायर्ड सेल हो गई उन्नीस लाख, यानी आफ्टर टैक्स एक लाख बीस हज़ार का अगर लाभ कमाना है तो अपने को उन्नीस लाख की बिक्री करनी पड़ेगी। आगे वो कह रहे हैं कि सेलिंग प्राइस में अगर दस परसेंट की इंक्रीज हो जाए तो अपने निकालते हैं न्यू सेलिंग प्राइस बराबर पुरानी सौ प्लस दस परसेंट की इंक्रीज हो रही है तो प्लस दस परसेंट ऑफ सौ, सौ का दस परसेंट हुआ दस और सौ में दस जोड़ें तो एक सौ दस रुपये। और नया कंट्रीब्यूशन निकालेंगे तो सी बराबर सेलिंग प्राइस है एक सौ दस, तो एक सौ दस माइनस वेरिएबल कॉस्ट है अस्सी, तो एक सौ दस में से अस्सी घटाएंगे तो तीस रुपये हमारा आ रहा है आपके कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। और अब अपने पीवी रेशो निकाल लेते हैं। तो पीवी रेशो बराबर फॉर्मूला क्या होता है, सी बट्टे एस इंटू सौ, सी अभी आया था हमारा तीस बट्टे एस है हमारी एक सौ दस और इंटू सौ करें तो ये आ रहा है सत्ताईस पॉइंट सत्ताईस परसेंट पीवी रेशो। तो नया लाभ या आपके प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो हुआ सत्ताईस पॉइंट सत्ताईस परसेंट। अब वो न्यू सेलिंग प्राइस के अंतर्गत अपने को बीईपी पूछ रहे हैं, यूनिट के अंदर और वैल्यू के अंदर। तो पहले अपने निकालते हैं बीईपी वैल्यू के अंदर। वैल्यू में फॉर्मूला क्या होता है? फिक्स कॉस्ट बट्टे contribution per unit. Fix cost है हमारी एक लाख अस्सी हज़ार और नया कंट्रीब्यूशन पर यूनिट है तीस रुपये। तो एक लाख अस्सी हज़ार में तीस का भाग देंगे तो ये आता है छः हज़ार यूनिट नया बीईपी पॉइंट। और आगे वो वैल्यू में पूछ रहे हैं, तो वैल्यू में एक तो आप ऐसे निकाल सकते हो कि छः हज़ार यूनिट आई और एक है एक सौ दस की, तो छः हज़ार इंटू एक सौ दस करो तो छः लाख साठ हज़ार। या जो दूसरे वाला फॉर्मूला है उसके अंतर्गत अपने निकाल सकते हैं। तो बीईपी इन वैल्यू बराबर क्या होगा? फिक्स कॉस्ट बट्टे पीवी रेशो। अगर कोई चीज़ यूनिट में निकालनी हो तो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट का भाग देंगे, और अगर कोई चीज़ वैल्यू में निकालनी हो तो पीवी रेशो का भाग देंगे। तो फिक्स कॉस्ट है एक लाख अस्सी हज़ार और बट्टे पीवी रेशो है सत्ताईस पॉइंट दो सात परसेंट, इसका अगर भाग देंगे तो ये आ रहा है छः लाख साठ हज़ार रुपये। तो बीईपी इन वैल्यू के अंदर आई आपके छः लाख साठ हज़ार रुपये। आगे वो पूछ रहा है कि अगर बीईपी को पाँच हज़ार पर रखना है तो नई सेलिंग प्राइस क्या होगी? तो सेलिंग प्राइस बराबर फिक्स कॉस्ट बट्टे BEP in unit plus variable cost per unit. तो फिक्स कॉस्ट है हमारी एक लाख अस्सी हज़ार बट्टे BEP in unit, BEP वो पाँच हज़ार पर रखना चाहते हैं, पाँच हज़ार, और plus variable cost per unit है अस्सी रुपये। तो एक लाख अस्सी हज़ार में पाँच हज़ार का भाग देंगे तो छत्तीस और प्लस वेरिएबल कॉस्ट है अस्सी रुपये, तो छत्तीस और अस्सी को जोड़ देंगे तो एक सौ सोलह रुपये अपनी सेलिंग प्राइस आ जाएगी। यानी अगर बीईपी को पाँच हज़ार यूनिट पर रखना है तो विक्रय मूल्य एक सौ सोलह रुपये निर्धारित करना पड़ेगा। आगे वो पूछ रहे हैं कि चालीस हज़ार विज्ञापन के खर्चे हैं, कोई एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर है, उसको पूरा करने के लिए कितनी एडिशनल सेल्स की आवश्यकता होगी।
तो अपने निकालेंगे एडिशनल सेल्स बराबर प्रपोज एक्सपेंडिचर बट्टे पीवी रेशो। प्रपोज एक्सपेंडिचर जो खर्चे हैं प्रस्तावित, वो बता रहा है चालीस हज़ार रुपये। चालीस हज़ार बट्टे पीवी रेशो, जो ओरिजिनल अपना पीवी रेशो है वो है बीस परसेंट, तो भाग बीस परसेंट और परसेंट को हटाओगे तो इंटू सौ हो जाएगा। तो चालीस हज़ार बट्टा बीस इंटू सौ करोगे तो ये आया दो लाख रुपये। यानी चालीस हज़ार के अतिरिक्त खर्च को पूरा करने के लिए दो लाख की एडिशनल सेल्स अपने को करनी होगी। तो ये बच्चों एक Marginal Costing में सवाल था। एक अगला सवाल अपने और देखते हैं। अगले सवाल के अंदर अपने पहले निकालते हैं कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन आपके होता है एस माइनस we, और एस हमारे को दे रखा है चालीस रुपये माइनस वेरिएबल कॉस्ट के दो टुकड़े। एक तो वो कह रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग वेरिएबल कॉस्ट है पच्चीस रुपये और सेलिंग वेरिएबल कॉस्ट है पाँच रुपये, तो दोनों वेरिएबल हैं तो दोनों वेरिएबल को अपने जोड़ देंगे। तो चालीस माइनस पच्चीस और पाँच तीस, चालीस में से तीस घटाएंगे तो दस रुपये हमारा हो गया कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। आगे वो पूछ रहा है पीवी रेशो, तो पीवी रेशो बराबर फॉर्मूला क्या होता है, सी बटे एस इंटू सौ। सी अभी हमारा आया था दस रुपये, दस बटे सेलिंग प्राइस है चालीस रुपये और इंटू सौ करेंगे तो ये आया पच्चीस परसेंट। तो पीवी रेशो हुआ हमारा पच्चीस परसेंट। आगे वो पूछ रहे हैं बीईपी ज्ञात करो इकाइयों के अंदर यानी यूनिट के अंदर। तो बीईपी इन यूनिट फॉर्मूला क्या होता है, फिक्स कॉस्ट बटे कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। और फिक्स कॉस्ट भी इसने दो दे रखी है, फैक्ट्री की अलग है और सेलिंग की अलग है, दोनों को जोड़ देंगे और दोनों फिक्स कॉस्ट का टोटल हो रहा है आपके साठ हज़ार रुपये बट्टे कंट्रीब्यूशन पर यूनिट है दस रुपये, तो साठ हज़ार में दस का भाग देंगे तो छः हज़ार यूनिट। तो हमारी बीईपी हो गई छः हज़ार यूनिट। आगे वो पूछ रहे हैं कि सेल्स पर बीस परसेंट यानी विक्रय मूल्य पर बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए कितनी अपने को बिक्री करनी पड़ेगी यूनिट के अंदर, इकाइयों में वो पूछ रहे हैं। तो सेलिंग प्राइस है हमारी चालीस रुपये, प्रॉफिट कमाना है 20% ऑन सेल्स, तो 40 का 20% हुआ आठ रुपये, यानी एक इकाई की सेलिंग प्राइस 40 और आपके प्रॉफिट कमाना है 20% तो हुआ आठ रुपये। अब मैंने पिछले लेक्चर्स में बताया था कि जो चीज़ निकालनी हो उसको हम एक्स मानेंगे। यहाँ पर अपने को सेल्स की जाने वाली बिक्री की यूनिट निकालनी है, तो यूनिट को हम एक्स मान लेंगे। तो माना बिक्री की जाने वाली इकाइयाँ है एक्स, यानी टोटल कितनी बिक्री करेंगे, एक्स यूनिट। फिर मैंने आपको एक समीकरण बताई थी, सेल्स बराबर variable cost plus fix cost plus profit. तो यूनिट अपने कितनी बेच रहे हैं, एक्स, और एक यूनिट कितने में बेच रहे हैं, चालीस में, तो एक्स यूनिट हो गया आपके चालीस एक्स बराबर वेरिएबल कॉस्ट है एक यूनिट की तीस रुपये और टोटल यूनिट है एक्स, तो तीस इंटू एक्स तीस एक्स प्लस फिक्स कॉस्ट अपने को दे रखी है साठ हज़ार और प्लस प्रॉफिट, प्रॉफिट एक यूनिट पर आठ रुपये, कितना आठ, और यूनिट बेच रहे हैं एक्स तो हो गया आठ एक्स। तो इसको सोल्व करेंगे तो चालीस एक्स का चालीस एक्स, तीस एक्स और आठ एक्स को जोड़ेंगे तो तीस और आठ अड़तीस एक्स प्लस साठ हज़ार। अड़तीस एक्स को इधर लेंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, चालीस एक्स माइनस अड़तीस एक्स बराबर साठ हज़ार और एक्स बराबर चालीस में से अड़तीस घटाएंगे तो दो, तो साठ हज़ार बट्टे दो बराबर तीस हज़ार यूनिट। यानी अगर बिक्री पर बीस परसेंट प्रॉफिट कमाना हो तो अपने को तीस हज़ार यूनिट का विक्रय करना पड़ेगा। आगे वो पूछ रहा है कि अगर सेलिंग प्राइस में दस परसेंट की कमी हो जाए तो, तो अपने न्यू सेलिंग प्राइस निकालेंगे, पुराने कितने चालीस माइनस दस परसेंट की कमी करने दस परसेंट ऑफ चालीस, तो चालीस का दस परसेंट हुआ चार रुपये, तो चालीस में से चार घटाएंगे तो छत्तीस रुपये, तो नई सेलिंग प्राइस हो गई हमारी छत्तीस रुपये। और अब अपने सी निकालेंगे, सी बराबर छत्तीस selling price minus variable cost, छत्तीस माइनस तीस बराबर छः रुपये। ये हमारा नया कंट्रीब्यूशन आया। आगे वो पूछ रहे हैं कि पुराना लाभ कमाने के लिए कितनी बिक्री की इकाइयाँ करनी पड़ेगी।
तो सेल्स बराबर fix cost plus desire profit बट्टे contribution per unit. Fix cost अपने को दे रखी है साठ हज़ार प्लस डिजायर प्रॉफिट, वो कह रहा है कि पुराना लाभ अपने को कमाना है और पुराना लाभ क्वेश्चन में दे रखा है एक लाख रुपये। तो साठ हज़ार प्लस एक लाख और बट्टे कंट्रीब्यूशन पर यूनिट अभी हमने निकाला था नया वाला छः रुपये। तो साठ हज़ार और एक लाख को जोड़ेंगे तो एक लाख साठ हज़ार और एक लाख साठ हज़ार में अगर छः का भाग देंगे तो ये आ रहा है आपके छब्बीस हज़ार छः सौ सड़सठ यूनिट। यानी अगर सेलिंग प्राइस में दस परसेंट की कमी कर दी जाए और पुराना लाभ कमाना हो तो अपने को छब्बीस हज़ार छः सौ सड़सठ यूनिट है वो विक्रय करना पड़ेगा। तो Marginal Costing के अंतर्गत ये दो सवाल आज अपने देखे। धन्यवाद।